स्वावत करते हैं आपका अपने YouTube चानल क्यान गंगा गागर में सागर में यह हमारा जो आज का topic है। यह topic हमारा भासा संबन्दित है, भासा से जितने भी relative question है, कहां से आई, कैसे आई, किस ने भासा गवारें क्या कहा, कहां से ली गई, कैसे इसका जनम हुआ, किस ने इस पे ब्यक्तक गोंसा दिया, यह सारा ही इस सारा भासा से relative हमारा concept रहे गई है, इसके लिए आप बड़े धहरी पूरबखों करके सुनें, समझें, वीडियो को दोड़ाएं नहीं, क्योंकि पहली बार हम जब वीडियो अच्छे से समझ लेते हैं, उसके बार में, बात में चाहें आप दोड़ाएं कुछ करें, तो वो हमारे मारे मारे में तठस्त हो जाता ह तठस्त करने के लिए आपके लिए एक बारत वीडियो को ध्यान से सुनना, समझना जरूर पड़ेगा, मैं उम्मीद करती हूँ आपसे कि जैसे अभी तक में आपके लिए अपने चैनल के माध्यम से, अच्छे अच्छे वीडियो पेस करती आई हूँ, और ये भी वीडिय आपके लिए useful, healthful रहेगी, तो आए जो हमारे चैनल का नारा है, सभी पढ़ेंगे, सभी पढ़ेंगे, चलते हैं अपने कक्छा के ओर, पिल्कुल कक्छा वाले ही feeling आईगी आपके लिए, हम कोई जल्दिवाजी नहीं करेंगे, ठीके, हम अपने ग्यान गंगगागर मुसा चारण में, लिखने में, अगर कोई गलती हो रही है, तो आप में लिए कमेंट करके बताएं, उस टीच के मैं सुधार करूंगी आगे से, ठीके आजते हैं, कोसन नंबर, देखी क्या कह रहा है कोसन, सौर सैनी भासा का जनम, किस अपभरहंस से हुआ है, जो हमारी जो सौर स पाली भासा है, यह हमारे किस अपभरहंस से इसका जनम हुआ है, तो इसको हम देख लेते, उप्चन A का पाली भासा, उप्चन B का प्राकृत भासा, उप्चन C का संस्कृत भासा, उप्चन D का पैचासी भासा, तो देखिए जो पाली भासा है, यह तो संस्कृत के बाद आई थी तो यह तो होगा नहीं, option C, अब सबसे पहले नहीं होगा, option D, 85 यह तो सभी के बाद आई है, तो यह भी नहीं हो, अब option क्या बचा हमारा B बचा, तो सौर्सेनी का जनम कहां से हुआ, B बचा तो यह बिल्कुल सही हमारा जनम हुआ, इसका कहां से हुआ, प्राकरत भासा के बाद सौर्सेनी आई है, सौर्सेनी से ही, अब प्राकरत भासा से ही सौर्सेनी का जनम हुआ है, तो पोसन हमारा कौन से सही हुआ, पोसन नमबर, sorry, विकल्प मारा कौनसा सही हुआ, भी हुआ, ठीके? कुश्चन देपताओ की भासा, आईए, देपताओ की भासा या देप बाड़ी भासा या देप भासा किस भासा को कहा जाता है? देपताओ की भासा, देप बाड़ी भासा या देप भासा किस भासा को कहा चाता है? option A का paali भासा option B का prakret भासा option C का sannscrapt भासा option D का 85 भासा तो देपताव की भासा हमारी कौन सी भासा है इसे लिए आँ बताईे कहास करे आँप हम भी UP गास करते है पारली भासा तो हो नहीं सकती option A भी नहीं हो सकता prakret भासा ये भी नहीं हो सकती क्योंकि ये सब अपब्रहंस हैं और पैचासी भासा ये तो बिल्कुली नहीं हो सकती तो हमारे ओप्षन कौन सा बचा सी बचा तो जो हमाई ओप्षन सी है न ये संस्क्रिट भासा संस्क्रिट भासा को ही देव बाड़ी भासा देव ताव की भासा संस्क्रिट को औहीं कहा जाता है देव बाड़ी देपतव की भासा देव भासा ठीके ये कोशन के लिए रोगया होगा हमारी लॉंग वीडियो है ये आप एक दम देखते हमारा नेक्ष्ट कोशन क्या कह रहा है पढ़िए इसकी लिए बात कताएं किस भासा में लिखी गई जो प्रवचन दिये थे परचर परसार करा था तो उनकी जो कताएं वो कौनसी भासा में लिखी गई जिक कौनसी लिपी में लिखी गई है option A का प्राकृत भासा, option B का पाली भासा, option C का संस्क्रित भासा, option D का पैचासी भासा तो देखे, प्राकृत भासा में तो बहुत कताएं नहीं लिखे गई थी, ये इसमें जैन कताएं लिखे गई थी option B पाली भासा option C संस्क्रित भासा संस्कृत भासा हमारी देभ भासा है उसमें हमारे भास Huge一下 आये नहीं थे तो लिखी नहीं सकते नाठी संस्क्रित भासा है और D45 भासा यह तो इ candle कि भासा है यहाँ पर तो महत्म बुढ् Disney पिनीं तो ओप्सन हमारा क्या बच्चा गों से बच्चा कौन सा बच्चा बगेज नहीं उगेज उनों किसमे दिये थे वह इन्हें पाली भाशां वह लिखा गया तो हमारी बहुत कःएं किसमें हुई पाली भाशा में फूई जैन कथाएं किस भासा में लिखी गई है जो जैन कथाएं है हमारी नहीं कि जैन कथाएं के परवरतक कौन थे हमारे जैन संप्रदाय के तो वो हमारे महाभीर स्वामी थे ना तो उनकी जो गथाएं वो किस भासा में लिखी गई हैं option A का पाली भासा option B का प्राकृत भासा option C का संस्कृत भासा option D का पैचास्टी भासा तो देखे पाली भासा पाली भासा के समय तो क्योंकि पाली भासा जश्ट हमारे किसकी बाद आई थी संस्कृत के बाद में क्या हमारे एक बैदिक भासा आई थी और लौकिक भास आई थी, उसके बाद में जश्ट हमारे पाली भास आई थी, और पाली के बास प्राक्रित आई थी, तो पाली के समय तो हमारे महत्मबुद्ध जी थे, उसमें मतलब महाभिर सोई जी थे नि, तो यह पाली में है, तो पाली में तो होई नहीं सकती, औपता है, operation C, देखते हैं, तो पाली से पहले आई यहां भी नहीं हो सकते, औपसन D, यह तो बिल्कुल बाद में आई थी, तो इसमें भी, उनका समय पीरिट नहीं है, तो option बचा हमारा B, तो जैन कहता है, कि समय लिले हमारी wood कास में लिले हमारे बेज लिले का से पर तो मेला ये हिंदी भेड़माला की कौन सी है जो हमारी हिंदी भेड़माला है हिंदी की ब्याकरणकी तो कौन सी कै Warumकी जाए का उब संवारे पन्जाब में उप्सट का बढ़ करिंधि ८र्मालो को प्रहामी लिपी जू है देवनागरी लिपी से पहले आई है, यह क्यों नहीं हो सकती, कैसे नहीं हो सकती, क्योंकि इसके लिए तो हमारे भारत ने ही सम्मेदान में इसे जगह नहीं दिये, Saugese, Option C, देवनागरी लिपी, इसकी चर्चा हमारे सम्मेदान में काफी बार करी गई गई है, और इसके लिए विसे स दरजा भी दिया गया है, इस लिपी के लिए, Oh logo, Gibson D, संताली लिपी, संताली लिपी को भी विसेस दर्जा दिया गया है पर सवाल यहां उठ रहा है कि हमारी जो हिंदी बरण वाला है उसकी लिपी कौन सी है, तो हमारी जो हिंदी बरण वाला है इसकी लिपी हमारी कौन सी है, देवनागरी लिपी है option वार हो जाएगा C तीक है देखते हैं हमारे next question क्या कहता है आईए पढ़ते हैं इसके लिए हिंदी भासा कौन सी परवार की है जो हिंदी भासा जुगा है हमारी कौन सी परवार की है option देवनागरी परवार option B घरोश्टी परवार option C भरोपी परवार option D द्राबड परवार तो कौन सी परवार की है ये देवनागरी तो लिपी है तो ये परवार नहीं है खरोश्टी क्या है ये भी लिपी है ये भी परवार नहीं हुआ तो द्राबड और खरोश्टी मिलती जलती है एक दूसरे से तो यह भी नहीं हुआ तो फिर परवार में से हमारे किसका बचा option C भरोपी परवार तो हमारी जो हिंदी भासा कौन से परवार की है तो यह हमारी है भरोपी यह परवार की ठीक है चले अपने next question के तरफ चलते हैं देखिए next question हमारा क्या कह रहा है आए पढ़ते हैं इसके लिए भासाओ का सबसे बड़ा परिवार कौन सा है जो भासाओं है हमारी इसका सबसे बड़ा परिवार कौन सा है आप्सन A का अंग्रेजी भासा परिवार, आप्सन B का पंजाबी भासा परिवार, आप्सन C का नेपाली भासा परिवार, आप्सन D का बहरोपी भासा परिवार तो हमने अगर इसके लिए भासा के संबंदे पढ़ रखा है कहीं पे तो उसके लिए आपको पता चल जाएगा कि यह हमारा उप्सन डी रहेगा तो भरोपी भासा परिवार हो जाएगा इसका अंसर आएगा भरोपी भासा परिवार ठीक है जिकते हैं हमारा next question क्या कह रहा है पढ़िए question पूछ रहा है अंग्रेजी, रूसी, प्राचीन, फार्सी यानि कि प्राचीन फार्सी यानि कि पुरानी फार्सी हिंदी, पंजावी, जर्मन, नेपाली यह तमाम भासाएं किस परवार के अंत्रगत आती है उक्रीन हैं यानि के किस परवार से है इनका समंद किस परवार से है option A का, उप्षण बी, पंजावी प्रहु परवार option C, नेपाली परवार, option D, और भी – परवार यह देखिए यहां से question जो मैंने बनाया है एक में इस सारी भासाN इखटी कर दी और इससे क्या रहेगा कि इतनी सारे कोशन बनेंगे जो भी इससे जो तो यह सारे कोशन आपको एक ही कोशन में आपको बन जाएंगे अलग अलग तरह से पूशी जाएंगी तो आप अलग अलग तरह से भी कर देंगे और एक साथ भी कर देंगे और आपको मैंड में टसस्त हो परवारिसंे हमारी वरुपी वहिसार्वलार परवार से फ्र सहुं ऑपरवार से थीआ उपर्सण क्यों सा उपरवार से उपर जहाई था जितर हैं मिल cartoonsी कोकुषन आज्यक की तरह है घृस्ति यह मनारा परवार से कनंस से सदूर्ण Concept if you outcome ही फाली पना पूरे हो mm बढांडी है है कि भाल अक्षम को ऑप्सेंने के लिपीञे पूछ रहे हैं तो option C, आप अगर पढ़ेंगे कहीं, तो आपको पता चल जाएगी किससे बनाए, option C नहीं, sorry, option B हमाई संस्क्रिट बहाँ साके, sorry मेरे उच्छार मेरे तोड़ी गलती हो रही है, जो संस्क्रिट बहाँ साके, बहाँ सदातु से बना है, तो option हमारा हो गया, B जिखते हैं हमारा अगला कोशन क्या पूछ रहा है, हमसे पढ़िए, भारत में हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, यह पूछ रहे हैं भारत में, हमारे इंडिया में, जो हिंदी दिवस है, वो कब मनाया जाता है, option A का, बंद्रा, सक्टेंबर 1949, option B, 14, सितंबर, नाइंटीन, फॉटीन, उप्सन C, 14, अक्टूबर, नाइंटीन, फॉटीन, उप्सन D, 26, दिसंबर 1949, देखे, इससे दो कोशन बन सकते थे, पर मैंने अधिक समय बिर्थ ना करके, कोशन क्या पूछ रहा है, उसमें मैंने बताया है, जिससे आपको इसकी देट अगरा और मैंनत पूछ लेंगे, यानिके महीना पूछ लेंगे, तो आपको बो भी पता रहेगा, इसलिए हम इसको चलिए, उप्सन, क्या है, उप्सन A, 15 सक्तमबर, 1949 को, ये नहीं है, उप्सन B, 14 सक्तमबर, 1949, उप्सन C, 14 अक्टूबर, 1949, ये भी नहीं है, उप्सन D, 26 दिसंब करों कि हमारे समधान लागू गया था, ये भी नहीं हो सकता, तो हमारा क्या रहेगा, 14 सक्तमबर, 1949, तो ऑप्सन हमारा हो गया, भी 14 सक्तमबर, 1949, अगर आपको मेरे वीडियो, अच्छे लगते हैं, तो आप मेरे चनल को सब्सक्राइब चरूब करें, मैं वीडियो को लाइ क्या कूछ रहा है, इसको हम देखते हैं, पढ़ते हैं, आप भी पढ़िए, क्या है कुशन, दुनिया की सबसे अधिक आवादी, ता 18 पिर्थिसत, बोले जाने वाले, कौन सी भासा है, जो दुनिया में जो भासा बोली जाती है, तो कितनी भासा बोली जाती है, हमारी, ज् भासे उनकी इंती तीन गासा है, पर ज्यादतर की सबसे अधिक जो भासा, जो इसे पूछ रहे की सबसे 18 पिर्थिसत जो भासा बोली जाती है, तो वो कौन सी भासा है, ओपिसन एका चीनि, ओपिसन बी हिंदी, ओपिसन सी चापाने, ओपिसन डी अंग्रेजी, कौन सी 18-18 व्रतिसत बूली जाती है हमारी भारत में तो वह उप्सन मारा होगा अगर आपने पढ़ा होगा तो हिंदी है कुन सा है हिंदी है ठीक है अधिक से अधिक अध्यन करें बुक्स से जहां से भी हो वहां से अध्यन करें और मेरी वीडियो भी देखें चलते हैं अपने नेक्स्ट कोश्चन की तरफ क्या करा है कोश्चन हमारा पढ़ते हैं इसके लिए आप भी पढ़िये भारत की राजभासा कौन सी भासा है यानि हमारे भारत की कौन सी राजभासा है हर एक देश की एक अपनी राजभासा होती है तो इसी तरह से हमारे भारत की भी एक राजभासा है तो हम देखते हैं कौन सी ओप्शन A का संस्क्रिट ओप्शन B का हिंदी ओप्शन C का पाली option D का अंग्रेजी तो इन में से हमारी कौन सी भासा है कि जो हमारे भारत की राज भासा है तो वो option हमारा यह संस्कृत हुमारी क्या है यह पहले है आती थी बैदिक रिखवेद के बाद रिखवेद के बाद रिखवेद ने संस्कृत ही चली थी फिर बैदिक के आ गई फिर लौकिक संस्कृत आ गई उसके बाद हुमारे पाली आई पाली के बाद प्राकृत आई और प्राकृत के ब वही तो अप्शन हो गया भी देखते हमारे next question क्या कह रहा है आईए पढ़ते हैं इसके लिए क्या पूछ रहा है देखते हैं इसको देबनागरी लिपी के प्रत्थम पिरचारक कौन थे जो हमाई देबनागरी लिपी है इसका सबसे पहले पिरचार पिरचार किस ने किया था देखे बिल्कुल एकदम unique question है साइद ही आपने कहीं पढ़े होंगे बहुत ही मैंने सर्च करिया है इदर उदर से books से google से सबी से तब मैंने कहीं जाकी एक question बनाए है एकदम useful healthful वीडियो रहेगी आपके लिए एकदम unique question भी है और हमारे जो आते रहें वो question भी है क्योंकि अ ठीक पढ़ते है अपने question की तरह देखनावरी चुलिपी है हमारी देवनागरी जो लिपी है उसके प्रितम प्रिचारक प्रिसारक कौन थे निकर प्रिचारक किसने किया था option निकर साड़ा चड़मिस्र जी या भी option जान सोर या option सी पंडित गौरीदत थी आपी पंडित ल सुकल जी तो रामचंदर सुकली जी तो जी हमारे बहुत ही बाद के हैं तो उसमें तो नहीं थे तो जब नहीं सौरी यह तो हां पहले के हैं और इसमें हमारे जो चर्चा हो रही है सम्मिदान के समय में कि हमारे भारत में इसके लिए माना जाए हिंदी के लिए तो उसके ज आतलिकर का फिर्चार फिर्शारक तो अप्शने सादागत चारण मिस्र जी ऑप्शन वी जानसोर अप्शन सी फंटित कोरीदर अप्शन ते रामचेंदर सूक्ती जी तो ऑप्शन हमारा सी है पंदित कोरीदर पनूज़ागा सी देखिए अगर में कहीं उच्छारान में कहीं गलती हो रही है आई देखते हैं अपना next question क्या कह रहा है देखिए देखते हैं option के लिए कौन थे जिसने नियाले में हिंदुस्तानी भासा और देव नागली लिपी का समर्थन किया तक कौन थे जिसने समर्थन किया था नियाले में कि नहीं इसी भासा को रखा जाना चाहिए सबसे पहले कि इसने समर्थन किया था इसका प्रशारक तो हमारे पंडिक गौरीदत जी थे प्रशारक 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 प आधरी और हमारे गौरीडदत जी है रिच्ट्र पर्चा ने सर्ड़ जी है इन्होंने गोवियामे क्या था कलकट्त cigar में थे तो ये भी नहीं थे वड़्ट्चो इनका समर्थन किया था नियाले में तो वो कौन थे तो ये option हमारा भी हो रहा है जानसोर हो रहा है जानसोर कौन थे एक अंग्रेजी अधिकारी थे ये हमारे यहाँ पे अंग्रेजों कही तो सासन चला था पहले तो इन्होंने कुछ अधिकारी ऐसे थे कि जुनों ने हमारे लिए बहुत सायो कर रहा था बाद में साध्या था हमारा तो उनमें से एक हमारे जानसोर जी भी थे जुनों ने हमारी भासा के लिए हिंदी के लिए कहा था कि इसके लिए हिंदुस्तानी भासा यानि देवनागरी लिपी इसको मालिया जाए देखते हैं हमारा आगला कुस्टन क्या कह रहा है पढ़िए कौन थे जिसने नियालाय में हिंदुस्तानी भासा और देव नागरी लिपी का समर्तन किया था निये कौन थे? और गांदी जी तो समय थे पर उन्होंने इसका समर्धन नहीं किया था नियालाय में तो बचचे हमेरे उप्षन B तो हमारे जो हिंदुस्तानी भासा का समर्धन किया था देव नागरी लिपी गा तो बोते हमारे जानसोर थे अब आपको जानसोर क्यों हो थे? जानसोर एक अंग्रे जिदकारी थे और हो सकते हैं.. को नेहीं.. उसलते कुछ उंगले जासे थे कि जो हमारे भारत के लिए अच्छे थे उन्हीं मेंसे हमारे जानसों भी थे नोने हमारे Backwardуда साथ के लिए देवनारहीाईलपी समर्थन किया था कि देवनारही लिपी रखी जाए देखी कोशन क्या कर रहा है पढ़िए विस्म में कितने हजार भासाइं बोली जाती है यहने कि पूरी दुनिया में वर्ल्ड में कितनी भासाइं बोली जाती है ज्यादा से ज्यादा तर हम देखते हैं इसましょう में, option 1, 4,000, option 2, 3000, option C, 8,000, option D, 10,000, इतने जार मारे साये, अधिक साधिक बोली जाती है, पूरे बर्ल में उप्सन डडेटा जाती है, then option बी है, 3,000 मारे साये, सबस्चा धिक बोली जाती है पुरे विस्व, में यह हम इस तरह से भी कह सकते कि तीने जर्वाशा बोली जा सकती है पूरे बिस में देखते हैं हमारा next question क्या गह रहा है पड़ते हैं इसके सम्मिदान में हिंदी भाशा को किस अनछेद में रखा गया है एक जो हमारी हिंदी भाशा है हमारे समैस्थान में इसके लिए कुछ अंशेद में रखा गया है Option A का 340-350 Option B 323-350 Option C 434-451 Option D 343-355 तो जो हमारी हिंदी भासा है क्यों से अंशेद में रखा गया है बशेस दर्जा दिया गया है हिंदी भासा के लिए तो वो option हमारा रहेगा A. 343-351 हमारा अंशेद ऐसा है कि जिसमें हिंदी भासा की चर्चा ये गई है उसके लिए विशेश दर्जा दिया गया है कि हमारी भारत की भासा हिंदी है इसकी लिपी कौंजी है देवनारी है तो इसकी चर्चा किसमी है अंशेद 343-351 सारे टॉपिक आप पिली हैंपर हिंदी से रिलेटिव मिलेंगे चलते हम अपने नेक्स्ट कोश्चन की तरफ क्या कहरा है कोश्चन इसको हम देखते हैं पढ़ते हैं सम्मिधान की किस सूची में जो सम्मिधान है हमारे किस सूची में बाइस भासाओं का परण किया गया है या चर्चा करी गई है या इसको विसेश दर्जा दिया गया है तो उप्सन एका नौबी अंसूची उप्सन भी आट भी अंसूची उप्सन सी साथ भी अंसूची option D, 10 वी अंसूची तो किस अंसूची में हमारी जो 22 भासाइं है उनकी लिए विसेश दरजा रखा गया है दिया गया है उनकी बारे में बताया गया है कि कौन-कौन सी अंसूची हमारे समिदान में रखी गई है भारत में उनकी लिए लाया जाएगा क्रियोड में तो आपसे हैं नव यंसूची नहीं है ऊपशन सी साथ की अनसूची भी नहीं है ऐपसन डे दस की नहीं उपसंन भी कि बचा Nootadece आट वी अंसूची जो हमारी आट सुट है समय धान में उसमें का 22 भासा हुखा बणकी या गया है देखिए गुस्तन क्या कहा रहा है पढ़ते हैं इसके लिए सम्मिदान में जो हमारी 22 भासा हैं तो उन जो 22 भासा की रूप में किस भासा के लिए रखा गया है किसको दर्चा दिया गया है उप्सन B का मैतली उप्सन C का बोडो उप्सन D का सन्थाली देखिए जो हमारा सम्मिदान संसोदन हुआ था 1902 जो हमारे सम्मिदान संसोदन हुआ था सन 2003 में तो उसमें चार भासाइं जोड़ी गई थी और तो उसमें यह पूछ रहे हैं कौनसे भासा जो थी उन चारों भासाओं में से चोथे जो लाश्ट की भासा थी 22 भासा उससे लाश्ट में रखा गया था तो देखिए अप्स पहले पर किया जाएगा हमारा सबसे पहले कुंसे बासा जोड़ी गई थी बोडो रख गई थी ठीके उसके बाद ढोगरी तो अप्संसी नहीं सकता फिर दोगरी पोडो रख दी गई गई थी और लाश्ट बचा क्या हमारा जब बोडो ढोगरी मैथली पहले नमार पर दूसरे पर डोगरी और तीसरे पर मैथली तो बचा क्या हमारा option D बचा तो 22 भासा है हमारी सम्मेदान संसुद में जोड़ी गई थी तो वह हमारी संथाली भासा है अगर इस तरह से कोशन जिलता है यह सम्मेदान में 22 भासा के रूप में किसको अंगरी क्रत किया गया कौंसी भासा को तब भी हमारा संथाली आप बहां पर लगाएंगे चाहिए कोशन ऐसे पूछे जाए जो वैसे पूछे जाए आप संथाली ही लगाएंगे कोशन हमारे क्या है एक निक्ति है पढ़िए बोडो भोड़ी मेथली और संथाली को आट वी अंसूची में सामिल किया गया कौन से समिधान संसोदन के द दौरा जो हमारे समिधान है उसमें बोडो हरा एंसली और संथाली को कौन से संसोधन के द्वार आठवी अन्सूची में सामिल किया गया था तो संसोधन ही इसका हुआ था तो ऑप्चन एका 1992 संसोधन 2003 एकतरवा संसोधन 1992 में ऑप्चन C 21 संसोधन 1967 में ऑप्चन D 93 संसोधन 2004 में कब हुआ था तो यह जो हमारी वास महसा के रूप में चार महसा जोड़ी गई थी कौनसे संसोधन संसोधन के द्वारा और कौनसी सं में तो हमारे यह उप्चन रहेगा यह रहेगा सब्सक्राइब के द्वारा सन 2003 में कौन सा सम्मेधान संसोधन हुआ था तो हिंदी की वहांसाओ को जोड़ने के लिए तो भी हमारा कोशन क्या रहेगा इसी तरह आप दोनों तरह से कोशन कर देंगे चाहिए संसोधन बार्वेगर कर पूछले सा सन 2003 का पूछले किसी भी करह से पूछले आप इसके लिए ध्यान रखेंगे यह किया मेरा उच्चारा करते समय थोड़ा गडबड़ा रहा है आपको इसको ध्यान ना दे कोशन पर ध वो रखता गया थां जो हमारे समय था है कि इसमे सबसे पहले कितनी भास भास थे क्योंकि वोड़ोडरो गोरी यह तो बाद में जोड़ी गयी है पहले कितनी भास थी जब समयसोदन होले था ओस ओका 16 और चौशं में सबसे सोला इसान ऑप 10 सब्सक्राइब देखिए उसमें रखा गया था कितनी वासों के लिए 14 वासों के लिए रखा गया था तो अप्शन मार हो जाएगा बी हो जाएगा ठीक है एक दिम यूनिक कोस्टन है अच्छे कोस्टन है एक्जाम में आने वाले कोस्टन है आप बड़े धहरी फुर्बाव ट्रसस्त होकर बेड़ चाहिए भड़ते हैं अपना नेक्स्ट कोस्टन क्या है कोस्टन तमिल्व 2004 में घुसित संस्क्रित 2005 में कर्नड 2008 में तेलगू 2008 में मल्यालं 2013 में और ओडिया 2014 में बर्तवान में किस भासों को दर्चा राप्त है यानिकि जो ये भासाई हैं इनके लि ने हुको एं से था समयधान में कि का दर्चा दिया गया है और ट्रस में का अराज भासा सफ जाश्र वासा ऐसंके खाल मश्यों Swart habay अपने इस तर के अपनी छेत्र की मात्र भासा ही हैं yeah करें और हमारे भारत की हल राज में अलग अपनी भासा होती है है तो यह प्युछ रहे कि इनके कौन सा दर जा दिया गया है यह सारी पैसाहा जाए it तो हमारी संडराँ उसा कि की में मात्रवासा मात्र वहाषा तो हमारा यह जुल हैं अप संस्री भासा हो जाएगा दो समस्त वहाषाओं के लिए तामिल संस्क्रीट कनड तेल्गु मलयालाम उडिया यह सब सास्थभासा हैं सास्थी वहाषा वह ती इस वह इसे ज्ञान अरजित कर जाता है तो फेस्थ इस तरह सास्रीवासा है और संस्क्र्ट वहें तो हई हैं यूँ एक हमें बारत की संस्क्रट से ही निकली सारी मासा है तो संस्क्रट आप इसलेया ही छासा ठीक है निखते हमारा कोशन क्या कह रहा है पढ़िए इसके लिए हिंदी भासा की सबसे चोटी काई क्या है जो हमारी भासा हिंदी है हम इसको बोलते हैं हमारी भारत की भासा कौन सी है हिंदी है और इसकी लिपी कौन सी है देवनागरी है तो यह कहें इसकी सबसे चोटी काई क्या है तो देखिए option A के दोनी, option B का बर्ण, option C का स्वर, option D, A और B दोन, देखिए question अगर कहीं पे दिया रखा है दोनी और बर्ण, मैंसे दोन मैंसे कौन है, तो आप सबसे पहले हम धोनी निकालते हैं अपने मुख से, तो option वहाँ पे मारा धोनी हो जाएगा, धोनी के बात एक है, तो option हमारा कौन सा हो गया, D हो गया, A और B दोनो, हिंदी वहाँसा की सबसे छोटी एकाई है निके, और उचारण की रूप से, मौकित के रूप में धोनी हो जाएगी, और लिखित के रूप में क्या हो जाएगी, हमारा बर्ण हो जाएगा, तो option हमारे A और B दोनो ह है तो हमारा option क्यों हो जाएगा दी हो जाएगा कि आगे करते हैं अपना next question क्या कह रहा है पढ़ते हैं से हिंदी भासा के कितने भेध या रूप हैं भेध भी कह सकते हैं रूप भी कह सकते हैं कि पॉप यह कठित मोंखिक भासा option भी लिख्षी भासा option सी सांकित्ति भासा तो जो हमारी हिंदी भासा है कि इतने रूपम बोली जा सकती है लिखी जा सकती है तो यह option d a a b c तीनों ही नहीं तो देखिए हमारी भासा जो है इसके तीन बेद है कितने भेद है तीन बेद है वह कौन-कौन से है option A का कथित मौकिक भासा भी है यह थीक है option B लिखित भासा भी है हमारी हिंदी और option C सांग केतिक भासा भी है तो option हमारा क्या हो जाएगा D हो जाएगा ठीक है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे रखते हैं तो आप मेरे चलों को subscribe जिरू करें मेरी वीडियो को लाइक करें share करें देखते हैं अपना next question क्या कह रहा है भारत में सबसदिक बोले जाने वाले भासा कौनसी हमारे भारत में सबसदिक कौनसी भासा बोली जाती है इसको देख लेते हैं बहुत ही अच्छा कोसन है सब exam में आने वाले कोसन है कितनी भी मैंने इस वीडियो में पनी डाले है कोई कोशन ऐसा नहीं है, कि जो नहीं आएगा, कुछ कोशन ऐसे है कि लागातार repeat, reboot, repeats, काश्ट होते चले आ रहे हैं, कुछ कोशन ऐसे है, जो unique मैं ने रखे हैं, क्योंकि अब नया, पुराना सभी से पूंच रहे हैं, जरूर नहीं कि वही जो आ रहा है वही पूंशते रहेंगे तो हम सब तरफ से इसकी त्यारी करते हूं चलिए इसलिए मैंने बहुत प्रयाप्त कोसिस की है कि आप लिए प्रयाप्त ज्यान दिलाओं बहुत कोशिस की है तो देखिए क्या है मारा बारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भासा कोशन क्या है देखते हैं पढ़े इसको प्रयूक्त की जाने वाली भासा को क्या कहते है यानि कि वयोवहार में जो jullie भूली जुह । मदलती रहती है तो इस तरह से नहों की वहाक्त ओर है थोड़ी कितरा पढ़ेंगे तो थोड़ी और और चेंज होगी सब्सक्राइब कुछ चेतर के तरह यांद कि एक सब्सक्राइब बतलती रहते इस तरह पर पर शेंज कर दी तो यह है। पर कई बोली ओसे मिलकर बनती है तो राज बहासा होती है पर कई बोली ओसे मिलकर बनती है तो यहां पर क्या पोच रहा है पैसी चेती चार्ट की हो जाएक से ख्याय पूर्ची पूछ रहा है कि में तो protect क्यों क्या कहतेành को बोली ञखCar और है टोड़ी में हिन्दी इसे कितने भूलियान में जो थ rättल हंद्व ब्हारत हुआ है हंदी है तो हिंदी जो है उसके कितनी भूलियं है कि मु एक नी बोलियों में इस महासा के लिए बोला जाता है तो हमारी बारत में बारा ओप्शन द्रक्राश जला जाहिए थीक है अधिकतर प्रेयों की जाता ही है हमारे भारत में और जिन के कि लीए कि से कब तक हुआ जो हमारे आजकल जो बोल चाल की महासा इसी को कहते हैं तो यह किस इसमी से कब तक हुआ ठीक है, option A का, option B, option C, option D, तो अप्रवरंस वासा सबसे अधिक प्रयोग में कब लाई गई, तक यह 500 इसा पूर्व के तक तो पाली का समय रहा था, तो 500 इसा पूर्व के बाद का जो समय रहेगा न, वो हमारी अप्रवरंस काल रहेगा, और 20 इस वी से तक से शुरू हुआ था हमारा अप्रवरंस काल, तो इनके 500 के बाद में, question next लेखतें क्या करा है, question आरहम में सम्मिधान में अंग्रेजी भासा के लिए कितने बर्सों तक कामकाजी भासा के रूप में रखा गया था, जो हमारे सम्मिधान था, हमारे जब देश सुतन्त रूप आ था, तब सम्मिधान में अंग्रेजी भासा के लिए कितने बर्सों तक रखा गया था, option A का 15 वर्स, option B का 16 वर्स, option C 18 वर्स, option D 22 वर्स, तो देखे, 22 तो होने सकते कि, 22 तो हमारी जो भासाएं है, उनका वरानर है सम्मिधान में, क्या उन, अंग्रेजी है, कोश्चन देखिये, नेक्स्ट क्या कह रहा है, सम्मिधान में, सहोगी भासा की रूप में, किस भासा को रखा गया है, हमारे जो सम्मिधान है, बारत का, सहोगी भासा के रूप में, किस भासा क्लिए रखा गया था, जब हमारे सम्मिधान बना थ प्रूसरू में option A का चीनी, option B फार्सी, option C अंग्रेजी, option D लेटिन, तो देखें चीनी भी नहीं रखी गई थी, फार्सी भी नहीं रखी गई थी, लेटिन भी नहीं रखी गई थी, तो हमारा बच्चा क्या? option C, यनि के अंग्रेजी भासा के लिए समिधान में, कामकाजी भासा के रूप में रखा गया था हमारे भारत के समिधान में, देखी, next question क्या है? देखते हैं इसके लिए भी पढ़िए, राष्ट भासा के बिना राष्ट गूंगा है, ये किसने कहा था? यनि जो राष्ट भा रामर हो रहा है, option C, महात्मा गांदी जी, या option D, स्वामी बिवेकानन जी ने, किसने कहा था? ये हमारा राष्ट राष्ट महासा के बिना बूंगा है, तो ये कहा था हमारे महात्मा गांदी जी ने कहा था, तो option हमारा हो गया, C, देखे एक दम unique question था, बढ़िया question था, एक कस्मीर से कन्या कुमारी तक सब भारतिये एक भासा समझने और बोलने लगेंगे, ये वक्तब जो है, किसका है, किसने कहा था, बताई, option A, दयानन सरस्वती जी ने, option C, महात्मा गांदी जी ने, option D, स्वामी बिवेकानन जी ने, ये किसने कहा था, बहुत ही अच्छा है, ए कि हमारे दयानन सरस्वती जी ने कहा था, तो option हमारा हो गया, A, उम्मीन करती हूँ, आपके लिए मेरे question अच्छे लग रहे होगे, मेरे video अच्छे लग रही होगी, तो आप मेंचल को subscribe जरू करें, मेरे video के like, question next क्या कह रहा है, देखते हैं, पढ़ते हैं, इसके लिए क्या कह रहा है, देखी से, भासा का सबसे पुराना रूप कहां मिलता है, जो हमारी भासा जो है, एकदम ऐसा तो है नहीं, कि अभी हमने बोलना शुरू कर रहा है, भासा किसी ना किसी तरह से हर समय रही होगी, इंसान के माद्द में, तो कब शुरू हुआ, option A, लिग बेद, option B, अथरवेद, option C, सामबेद, option D, अजरवेद, कब से शुरू हुआ, कौन से बेद से शुरू हुआ, तो यह हमारे option A है, लिग बेद से ही हमारी भासा का पुराना रूप मिलता है, लिग बेद में हमारी भासा को बोला जाता था, उसमें संस्कृत निष्ट थी, ठीके, उसके क्या खेरा है, भारत की प्रतम देश भासा कौन सी हमारे भारत की प्रतम देश भासा कौन सी है, option A का संस्कृत, option B का पाली, option C के प्राकृत, option D का हिंदी, ठीकी, सारी भासे हमारी यहां की है, बगर यह को सन पूच रहा है कि सबसे पहली भासा कौन सी है, तो अगर सबसे प वहां पर पाली को ठिक करेंगे अगर आपको मेरे कुस्तन अच्छे लगते हैं तो आ पर नैग्स्त नमारा क्या है आए पढ़तें इस के लिए भाए मेस इसे इसे पहुटर MMA की तो यह आजाएगी हमारी बिहारी भासा में आजाएगी यह हमेशा पूछे जानने वाले कोशन है हिंदी भासा से रिलेटिव हैं कुछ उनिक कोशन भी डाले हैं मैंने कुछ हमेशा जो आते हैं दरें तर उनको डाला है इसलिए आपके लिए मेरी जो वीडियो है ये आपके लिए एकनम useful, healthful ज़रूर रहेगी कोशन देखी क्या कह रहा है मारा पड़ियत के लिए ब्यारी भासा किस भासा से अधिक सम्मझ रखती है option A का बंगला भासा, option B मैतली भासा, option सिन मागी भासा, option D बहासा से टो बिल्कुल न रख सकती क्योंकि ये हमारी भासा में आती है और हमारी मैतली है ये हमारे विहारी भासा में आती है not गileut कि बात हो रहे है सबसे आधी किस्से रखती है mail खाती है mail मिलती जुलती है तो option हमारा रहेगा ए पर option आ जाता है कहीं भी एक्जाम में तो आप छोड़के नहीं आएंगे उम्मीद करती हूं कि आपके लिए unique question लग रहा होगा पट आप इसको करके जरूर आएंगे कि अपको कहीं से भी question पूछ लिए जाते हैं तो इसके लिए आप एकदम तयाद हैं पहले से अपडेट होके रहें है है में कि next question नमरे क्या कह रहा है कर दते हैं कि अंतरत आती है यह मंघी वहसा अभी वहास बढ़ाती है एक ऑ्झी वहारी वहास लिए पस्ट्री वहसा ब्सक्षा ब्सक्राइश को इसे रखती है तो और अप्स्न पूण्स हो जाएगा सी हो जाएगा यह विहारी भासा समंद्ध रखती है अंत्रगत आती है यह हमारी विहारी भासा का ही रूप है मगही भासा अगर आपके लिए मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं घल्थ फुल लगते हैं तो आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें मेरे वीडियो की लाइक करें अगर कहीं कोई गलती हो रही तो आप कमेंट्स करके पता है उस चीज़ कर जिससे में आगे को सुधार कर सकूंँ नेखते हैं कोसन पढ़ते हैं नेक्स कोसन के लिए क्या कह रहा है पढ़ते हैं मैतली भासा किस भासा की अंतरगत आती हैं कि मैतली जो भासा जो है किस भासा की भासा है या उससे उसका विकास हुआ है option A का अब्धी भासा, option B पूर्भी भासा, option C पस्मी भासा, option D बिहारी भासा किसमें आती है हमारी मैतली भासा, तो देखिए अब्धी तो हो नहीं सकती, अब्धी पूर्भी एकी है, पस्मी में हमारे भड़ी बूलिया जाती है, सौर्स एनी बगएरा तो option हमारा हो जाएगा D, तो यह हो गया हमारा विहारी भासा के अंत्रगत आती है, मैतली भासा और मैतली भासा के सबसे प्रसिद कभी कौन हुए थे, पिद्यापती जी हुए थे, जिनने मैतली कोकिल भी कहा जाता है अपने next question देखते हैं, क्या कह रहा है, पढ़ते हैं इसके लिए, मैतली भासा के प्रसिद कभी कौन थे, अभी मैने next question में बताया था, कि कौन से कभी जो थे, मैतली भासा के प्रसिद कभी हुए, option A का, मिकारी, ठाकूर, option B, विद्यापती जी, option C, के सब्दास, option D, मतिराम तो हमारे जो मैतली भासा के प्रसिद कभी कौन हुए, जिनके लिए मैतली को किल भी कहा जाता था, तो वो हमारे थे, विद्यापती जी थे, तो option होगा, हमारा हो गया, B, option क्या हो गया, B हो गया, ठीके, और हमारे जो भीकारी ठाकूर, यह ठाकूर, दास जी थे, यह हमारे नागरी हो जाएगा रहा है Q निकलते हैं कौन इहुत हमारे आता है पूछा जाता है और आने वाले समय भी आता ही रहेगा अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगती है तो आप में चैनल सस्क्राब जरूर करें उम्मीद करती हूं आपके लिए यह मेरी वीडियो हैल्थ फूल यूजफूल जरूर रहेंगी ठीक हमारा नेक्स्ट सब्सक्राइब कोई नहीं तो इसके लिए बिल्कुल सही बाते तो उन्हीं किया होगा हमारी ब्रह में लिपीगा तो अप्शन हमारा कॉन से हो जाएगा बी हो जाएगा इधर उधर ना बटकते हुए सब एक्जाम में पूछे जाने वाले कोसन है अधिकतर आते रहे हैं औ सुनें पढ़ें आप एक काम ना करें कि वीडियो को दोड़ाए नहीं आप लिए वर बड़े ध्यान से तठस तो करके बैठे रहें कख्चा की फिलिंग लें अनन्द लें ठीक है ह मेरे क्या है कौन सी साख़वें लेजी नागरी का विकास हुआ है ऑपशने पूर्वी साख़व की पक्त नागरी ने कि का व्यीक बहिए थी कौन्य साख़वा मेरे 21 कि कृस्सें देखिए इसके लिए आप Max अभी मैंने पड़ा है कि कॉने सी वह से देवनागरी बिकास हए जाना इधिन का किस लिषा से पहलत कि कौन से लिपी से तो ऑप्शन डिपी से देव नागरी लिपी का बिकास हुआ है तो यह थी आतुब पूरवी अप्समी दोनों बता सकते हैं अगर लिपी पूछें तो आप आप नागरी लिपी पे ही ठीक करेंगे नेक्ट क्या है हमारा गुच्राती लिपी का विकास किस साखा से हुआ है आप लिपी में और साखा में बता ही तो यहां पर लिपी पूछ रहे हैं कि आप लिपी साखा रहे हैं तो नागरी क्या थी हमाई लिपी ती तो नागरी से option भी हो जाएगा तो पस्तमी साखा से हुआ ठीक है इंची जो को हम बड़ी ध्यान पुरुबग ध्यारी पुरुबग समझें तो आप कन्फ्यूज हो जाएंगे कि साखा पूंचे जा रहा है कि लिपी पूंचे जा रहा है कि नेक्ट कोसन क्या हमारा महाजनी लिपी का वि बिदोनों option डी यह भी दोनों ही नहीं लिखना भूलें कोई नहीं तो देखिए इसका जो लिपी है महाजनी लिपी इसका किस साखा से विकास हुआ है तो इसका हुआ है पस्तमी साखा से तो option वारत क्या हो जाएगा भी हो जाएगा नेक्स्ट कोसन क्या हमारा पढ़ते है कैथी लिफी का विकास किस साखा से हुआ है option एक पूर भी साखा option बी का पच्छमी साखा option C A और B दोनों option D A और B दोनों ही नहीं आएगा दी वाले में तो आम बताएगे तो पिरते एक भासा की अपनी एक लिपी होती है तो वह यहा ठीक है अहीं पढ़ते हैं अपने हम नेक्ट कोसन क्या कह रहा है बांगला लिपी का विकास किस साखा से हुआ है आम सारी साखाएं किलिर करा देते हैं option A का पूर भी साखा option B का पच्छमी साखा option C A और B दोनों या कोई नहीं option D तो देखिए बांगला लिपी का विकास किस साखा से हुआ है तो आप पर क्या करेंगे चै भूरी साखा पर को ठीक कर दिए ब diferencia मा धिक पूरवे साखा में आती है तो आप्सें हमारा हो जाएगा ए ठीक ए के कोछल के हम पढ़ते हम उडिया लिपी उडिया लिपी या अपकास किस साखा से हुआ है ौपસन ओप्सने फूरी साखा, ओप्सन बी परत्थमी साखा, ओप्सन से फोर्थमी साखा, फूप्सन अपनी Ñडि या ये विए फूर्थमी साखा से होât, कौन्सी से ? फूर्थमी साखा से कोशन पढ़ते हैं अपना क्या है नेक्ट कोशन कर चलते हैं एक दम यूनिक कोशन है आपने साइध ही कहीं ध्यान से पढ़ा होगा पर अब इस तरह के कोशन भी कहीं से कुछी पूशा जाएगा यह भासा समंधित कोशन ही है और मैंने भासा से अधिक साधिक रिसर्च करके अधर उदर से सारी जगह से गूगल से सबसे तब मैंने कोशन बनाए है उम्मीद करती है अपके लिए बहुत ही हैल्थफूल होंगे यह विश्फल भी रहेंगे कोशन क्या गहरा है मारा देवनागरी लीपी को दूसरे कौनसे दो नाम से जाना जाता है अगर आजाता है य जाना जाता है देवनागरी को और हिंदी की लिपी तो ठीक है तो आप किसको लगाएंगे लोक नागरी और हिंदी लिपी दोनों है तो आप्सन हमारा हो जाएगा डी ए और भी दोनों कि आये पढ़ते हैं अपना लाश्ट कोसन लाश्ट कोसन क्या है आप समझें इसके लिए धैरे प्रूबग एकदम यहां आप कन्फीज ना हो कि एगी कि साखा पूछ रहें कि लिपी पूछ रहें कि भासा पूछ रहें जो मैं कहरें उसके लिए आप बहुत ध्यान पुरो कि लेकर पूछ रहें पूरी पाणको हो और कि लेकरा किने सहीवा हैं इसके यह कोषण पूछ रहें हैं किस साखा सो हुआ तो अब option ठीक है हम के लिए करते हैं पढ़ते हैं इसके लिए आप नहीं हो कि यह क्या है नहीं ठीके तो किससे हुआ इसके लिए बहुत ही बता सकता है जिसने इसको बहुत ही पढ़ा होगा और देखी मैंने बहुत ही मेहनत की है इस कोशन पे और सारी कोशन पे तो यह हमारे किसे हुआ था देखी अस्मी जो पूर्वी साखा है हमारी और पस्मी साखा पूर्वी साखा से एक सबसे बड़ी विश्चा क्या है इससे तीन लिपियों का क्या हुआ विकास हुआ था वो क तो पूरभी शाखा से बिकास हुआ था कितनी लिपी होगा देगुनागरी लिपी राजिस्थानी लिपी गुजराती लिपी महाजनी लिपी और कैती लिपी ठीक कितने हो गई यह पांच हो गई किस से निकली थी पश्चमी साखा से और पूरभी साखा से सिरफ तीन लिपिय एक साका है कौन सी है असमी लिपी तो फिर यह किससे हो गई को सब्सन भी अब रहे होगे तो आंसर क्या आएगा निकल के 10 वे व्यार्च को संव थंप इंधर में नेक्ट को संव पढ़ तरब क्या क्या पढ़ते हैं इसके लिए को संव क्या है प्रॉफित कुछ में हम नएनाप्रापय शुच्छ में घर death Report दे को सिर् लंका कि देख बढ़र तो हमारा को संव क्या है खेड़ बातならब दो log option a का मागडी option B मखही option C अबदी option D टाकर तो क्या कहते हैं स्रीलंका की लोग इसके लिए पाली के लिए पाली के लिए किसने क्या लिखा गया था यह नहीं कि किसके बाद आएती बहुत कथाएं से पाली फॉल्जुट नियुकर में नियुक्ति है जोयों करता है हुआ कि अपने अगले गया पढ Shaun करते हैं के वहुच्परी बहाषा के पृसिद कभी कौन थे वहुच्परी परशिद कभी कौन थे भी आपने का विद्दापती जी खारिटाकुर के 1 अगरे इसब्दास जी आपशन दी मतिराम्धी के 1200 मतिरामों तो हो नहीं सकते क्योंकि रीतिकल की में है लीधक बचे हं बिद्यापति ज्वीं फिकारी ठाकूर घुण अपनाया अपने सा मिलो थी कोई साखा को नहीं अपनाया तो option हमारा कुंसों हो जाएगा भी हो जाएगा भिखारी ठाकुर बढ़ते हम अपने अगले question की तरफ क्या है question किसका छेत्र बड़ा होता है option A बोली का option B महासा का option C A और B दोनो option D कोई नहीं देखिए किसका छेत्र बड़ा होता है देखिए बोली किस पर बोली जाती है तो बोली हमारे जैसे कुछ एरिया तक बोले जाने वाली भासा होती है और कुछ समय अंतराल जू है भासा हमारी चेंज होती रहती बोली और सारी बोलियों से कई बोलियों से करत्रित हो करने की मिल करके बनती है वो क्या होती वो भासा होती है तो छेत्र किसका बढ़ा हुआ फिर हिसाब से जब कई बोलियों से मिल करके बनती है तो किसका छेत्र बढ़ा हो भासा को हो तो option नमारा कुन से हो जाएगा B हो जाएगा देखी, next question नमारे क्या कह रहा है पढ़ते हैं इसके रहे जो देबनागरी लिपी है हमारी, इसकी कैसे लिपी है option A अफ्षरात्मक लिपी, option B बर्णात्मक लिपी option C, A और B दोनों या कोई नहीं तो देखी हमारी जो लिपी जो है अफ्षरात्मक लिपी भी है और बर्णात्मक लिपी भी है तो option नमारे कौन से हो जाएगा C हो जाएगा ठीके, एक इसका नाम और है बैग्यानिक लिपी, अगर पूछते हैं कहीं कि हमारी देबनागरी लिपी जो है बैग्यानिक लिपी है तो हाँ जी हाँ है बैग्यानिक लिपी भी है आप परिशाना हो एक जाम रूम में चाहिए किसी भी तरह से पूछे आप इसका आंसर देकर ही आएंगे नेक्स कोशन लिपी चलते हैं कौन सी लिपी बहाँ से दाय लिखी जाती है आप सोचतों मैंने यह तो बड़ा ईजी कोशन टाल दिया हमें भी पता है बिल्कुल पता होना चाहिए क्योंकि आप भी तो पढ़ते हैं आप सॉन ए फार्शि लिपी आप सं बी उर्दू लिपी आप सं दी खरुष्टी लिपी देखिए मैं जादतर कोशिच कर रही हूं कि हम एक मिनट के अंदर ही कोशन का आंशर दे दे क्योंकि इससे क्या होगा हमारी आदत पढ़ जाएगी एक मिनट के अंदर आंसर देने की, क्योंकि एक्जाम रूम में हमाली इतना ही समय कोशन पर मिलता है, तो option चलती है, option A का फार्सी लिपी, option B उर्दू लिपी, option C देवनागरी लिपी, A, option D खरोश्टी लिपी, तो 22 से दाय लिखने वाली कौन सी लिपी हमारी, देवनागरी लिपी है, तो option के व हो जाएगा, परते हम अपने कोशन के लिए, क्या कहा रहा है, कोशन देखते हैं, इसके लिए भी, लखनव, इलाभाद, राय बरीडी, सितापूर, गोड़ना, हतेपूर, उन्नाव, सुल्तानपूर, पृताबगड, और 12 मंकी में कौन सी बहसा बूली चाहती है, कौन सी ब पूली बोली जाती है, वो सारे छेत्र अमने एक ही कोशन में दे दिया है, यह साप एदर उदा ना भटके, तो ऑप्शन A, अब्दी, पूर्भी हिंदी, ऑप्शन C, बगहली, ऑप्शन D, A और दोनो, तो देखिए, हमारे छेत्र है, इसमें अब्दी ही बोली जाती है, औ और पूर्भी हिंदी, पूर्भी हिंदी जाही अब्दी निकलिए, तो ऑप्शन नमारे क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीके, अगर वहां पी अब्दी, वह पूर्भी दोनो दिया हो, तो आप किस पर टी करेंगे, आप आप अब्दी पर करेंगे, अब्दी पर करें या option D, A और B दोनों ही तो मलिक मुहमद जैसी जी तो इन्होंने किस में लिखा अपने पदावत महाकाब के लिए option A का अबदी, option B पूर्भी हिंदी option C बगे लिए option D, A और B दोनों ही तो देखिए अबदी जो है किसके पूर्भी हिंदी की देन है अबदी और पूर्भी हिंदी ठीक है दोनों एक जैसी ही बूली है पूर्भी हिंदी से ही अबदी निकली है तो option हमारे क्या हो जाएगा D हो जाएगा A और B या तो बहाँ पर exam room में अबदी आग जाए लिखके हisजे तो अब पूर्भी हिंदी न और अब अबदी को ही मानेगे ठीक है पढ़ते हम अपना question रामचरित मानस महा काभ मैं लिखा ऑखम लिखा है बिल्कुल आपको भी पता होगा हमें भी पता है तो फिर भी question पूछी जाते रहते हैं तो इसलिए इनके लिए भी हम अपनी वीडियो में जगह दे रहे हैं यूनिक और जो लगातर निरंतर पुछे आ रहे हैं उनको भी तो ओप्सन ए हमारा अब्दी भासा ऑप्सन भी पगेली भासा ऑप्सन सी च्छती जड़ी वासा ऑप्सन डी मैतली वासा तो रामचरित मार्श जो महाक अब्दी बोली अब्दी बगेली च्छतीस गड़ी कोशन यही तो है अब्दी बगेली च्छतीस गड़ी किस हिंदी के अंतगरत आती है निकिस हिंदी से निकली है उबजी है तो ओप्सन एका पूर्वी हिंदी ओप्सन भी अर्ध माग दी ओप्सन डी सौरी या पीडियो अगर इन दोनों में से कोई एक हो तो आप हापी तब भी टिकर के आएंगे एक्जाम में वैसे तो अप्शन हमारा कुंस हो जाएगा डी हो जाएगा ए और भी दोनों है अब दी बगेली छेतिस गड़ी यह सब किस कंत्रत आती है फूर भी हिंदी और दमागदी के रच प्राकुरत के अप्रवं से कौन सी हिंदी निकली है जो अठ बागदी है फ्राकुरत के अप्रॉंसे पूर भी हिंदी पूर भी हिंदी से तो आप ध्यान रखेंगे ऑप्सन हमारा क्या हो जाएगा बी हो जाएगा अगर मेरी यह वीडियो देख ली और ध्यान से सुन ली ध्यारी प्रुवक्त सुन ली तठस्तो करके यह की कोशन मार क्या करा है बिरज भासा कर्णो जी राजस्तानी खड़ी बोली बुंदेली और बांग रुखिस भासा से समंद रखती है और बिरज भासा में बहुत अधिक साथ लिखा गया किसी ने लिखा था सूरदास जी ने लिखा था है उम्हींद करती हूं अपके लिए मेरी वीडियो बहुत ही यूजफुल और हैल्फुल और हैल्थ फूल इनके हैल्फ पूल है स्भासानी लिखापके उनक जो मैं कहते हैं जानवूशक करते हूं क्योंकि इसलिए कि भीडि शाकह साका से पूर्वी साकह से किसे रखती है पस्मी हिंदी तो हमारी पश्मी हिंदी रखती है यह हमारी आपके अबने मीजाओं होगी हेल्थ helpful भी होगी आप बस वीडियो को दोड़ानी तचस्त हो करके आप फिलिंग लेते रहें रक्षा वाली क्लास वाली उमिन करती हैं अपके लिए बहुत यहां से ज्ञान प्राप्थ होगा अगर कहीं कोई मिश्टेक या घलती हो रही तो आप मेली कमेंट्स करके जरूर बताएं उससे कौन सी भासा संमल्ध रहति है मौन से लिए घलती है बगेली अल만 है हमारे पयारण से होगेली तो हमारे कि बचा क्या है सबस्ते ही समय है हो रहा हुप निए किसमें इस का हफ्राण से होगा क्या है सरसते हिसके किиться हो फोगेली मेतार यह हुगा इस तरह के ही कोशन एक्जाम में पूछे जाते रहे हैं और पूछे भी जाएंगे आगे वहां से समंधिन पढ़ते हैं अपना कोशन पूर्वी हिंदी कि अगर है कोशन पूर्वी हिंदी कौन सी साखा से समंध रखती है पूर्वी हिंदी कोशन इस तरह से पूछ लेते हैं अग्जाम में हर तरह से कोशन पूछन पूछने का तरीका यह बदलता चला जा रहा है यह इतने वी एक्जाम आ रहे हैं तो उस हिसाब से आफ हमें अपडेट रहके होना पड़ेगा क्या है अबधी बगेली और 36-3 किससा अभरंच से आती है इनि किसससा इन से इन होने जनम लिया है अब दीव अगेली और चतिस गड़ी ने option A अर्दमागदी अपभरंस option B पूर भी, option C 85, option D A और भी दोनो तो देखिए अर्दमागदी भी पूर भी से रिलेटिव है तो यह हमारे question D बनता है A भी दोनो अगर exam room में exam room में अगर पूछ लेते हैं वहाँ पी अर्दमागदी हो पूर भी दोनो दे रखा है तो आप वहाँ पे किस पर टीक करेंगे तो वहाँ पर आप अर्दमागदी पर टीक करेंगे देखते हैं अपने यह वाला question क्या कह रहा है पढ़ते हैं इसके लिए इटाबा दच्छन दिल्ली गंगे उमना के मदबर्ती प्रांत में कौन सी भासा बोली जाती है option A का ब्रजबासा option B कर्णोजी भासा option C बंदेली भासा option B बंगारू भासा तो देखिए बंदेली भासा जो है यह हमारे जहासी के एरिया में बोली जाती है बंगारू दिल्ली के असपास बोली जाती है तो यह दोनों तो हो नहीं सकते COD option B बचे हमारे A और B इन को देख लेते है तिकि ब्रजबासा जो है यह भी दिल्ली के असपास बोली जाती है कर्णोजी भासा भी यह दच गंगा युम्ना के मर्द बर्ती इलाकों बोली जाती है तो option A और B दोनों ही सही हो जाएंगे दोनों ही भासा है इस मर्द बर्ती प्रांट में बोली जाती है क्या कहना है हमारा कोस्टन देखने इसके लिए बिरज भासा कौन सी भासा है जो बिरज भासा जो है हमारी कौन सी भासा है Option A खड़ी भासा, Option B अबधी भासा, Option C पूरी भासा, Option D मागी भासा तो देखें मागी भासा हमारी किसमा आती है किसमा जाती है यह बोज्च पूरी भासा? यहनुकि प्यारी भासा में आ जाएगी और अब्दी मेंने हमारी पूरी भी ओली ढके आ घीए। आपफ्थी है कौन्स सबनीक women sonra इसी तरह से वहाँ प्रेशन ना हूँ वीडियो सांती पूर्वक सुनें को सब्सक्राइब पढ़ते हम अपना क्या करें को सब्सक्राइब जहां सी जालों हमीरपु वालियर चैतीस गड़ रायपु श्यौनी और नर्शिंगा पूर के आसपास कौन सी बोली बोली चाती है दो चैति डिल्ली ओसफेइद कुन से गुंज बौली बोली हका दिल्ली के अशुक्राइब उस जक्राइब हो दिफ्न में जाती dong भी बातफीन पास दो चैता सार्चे हमारे बहुत बन जाएगगे ऑख़्ाजम आग 12 हो पूरी निकलेगा इस Mu तो मैंने एक साथ इसलिकी डाल दिए कि आपके मांड में ततस्त रहेंगे पढ़ते हम अपने इंख लिए क्या है क्यों चाहिए है दिल्ली हिसार करनाल और होताक के आस पास का उंसी बोली बोला जाती है जो दिल्ली हिसार करना लोग रहताक हैं इनके आसपास कुन सी बोली बोली जाते हैं अगर बॉली जाते हैं तो कुन सी बोली है वो बांगरू है वैनिक बांगरू वहांसा है देख इसमें ही बहुत कोशन बन जाएं आपके हिसार देखी वहां पी जादत नहीं पूछेंगे एक ही बोली की बारे में पूछते हैं एक ही जगह इस्तान दिया होता एक ही चेतर दिया होता तो इसमें से हमारे देखो हिसार अलग हो जाएगा करना लाग रहताक लग ठीक है अगर आपके मेरी वीडियो अच्छी लगती त फदेख के लिए क्या है हिंदुस्तानि भाइसा कौनिसी भाइसा को कहते है हिंदुसस्तानी भाइसा को कहते है पस्तमी भासा और पस्तमी हिंदी को ही कहते हैं आप ध्यान रखें आपके लिए यूनिक कोशन लग रहा हुपर यूनिक भी पूछे जाएंगे आप तो जो निरंतर चले आ रहा है उनको भी पढ़ते रहें और आपसे भी आप ध्यान में रखें ने कोस्ण के आपढ़िये कोस्ण क्या है हिंदी में खड़ी बोली की प्रतम रचनाबं महाकाब कॉन सा है सब्सक्ति की अबलासा कौनसी जो है महाकाब घड़ी बोली में लिखा गया है तो हरियोद सिंह और जे उपादय यू थे ये प्रिथम कभी थे और इनकी ही महाकाप जो है जिन्होंने सबसे पहले खड़ी बोली में लिखा ये रचना तो ये हमारा पिर ये प्रिवास है option ए क्योंकि प्रिवास ओध्या सिंग उपाद्या जी का ही है कोशन क्या कह रहा है देखने से हिंडी में खड़ी बोली के प्रिथम कभी कौन थे बहुत अच्छा यूनिक कोशन है योगी खड़ी बोली पर टॉपिक चल ला है तो हम क्योंने इसके लिए भी करते चलें औरकें के प्रिथम कोशन हैं वाख्या सिंग अपाद्य के पर टॉपिक हां अठीक अपर्भी की हम बोली को तो एक में onlinerière इसों को हां एक ए ट ड इकिकुरं का फट बूल कि तो बताएं किस आप दो हो नहीं सकती तो हमारी खड़ी बीरी में आती आती हैं कौन सी आती है कॉर भीरे आती है पस्मिय आती है ये सारी इती है को ह Вас मुझसा और न न हो जाएगा D हो जाएगा पढ़ते हैं अपना question क्या कह रहा है इस question को पढ़ लेते हैं महराश्टी अप्रंस से कौन सी भासा जन्मी जो महराश्टी अप्रंस है इससे कौन सी भासा जन्मी है कौर भी बुंदेली, मराटी, बंगारू इसके लिए तो पढ़ी आसानी से पचा लेंगे बिल्कुल सही हमारा उप्सन महराश्टी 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 इससे कोई जादा प्रिशान होने की रूवत नहीं है देखते के question क्या कह रहा है पढ़ते हैं इसके लिए ब्रज भासा हिंदुस्तानी भासा क्योंकि तीन रूप भी हो सकते हैं और चार रूप क्योंकि इसी भासा में कन्नोजी, बुंदेली, बांगरू ये सारी हिंदुस्तानी भासा में ही आती हैं तो हम खह सकते हैं कि इसके पस्मी भासा के कितने रूप हो सकते हैं निके पस्मी महासा में ब्रज महासा आती है और हिंदुस्तानी महासा आती है तो इसके होते हैं दो रूप अगर आजाता है कोशन इस तरह से तो ठीक है नेट्ट के घ्रथा है देखतेमेस के लिए फड़तें मेर्त बागदिलिके काशली आजपास कौन सी बोली बोली आती से स्थisu मेड़ा दिल्ली का उपasyum H option D खस तो देखिए जो हमारे दिल्ली मेर्ट के आसपास सबसादी क्यों सी महासा बोली आती है खड़ी बोली बोली आती है तो option के हो जाएगा सी हो जाएगा अगर यहां पर खड़ी नहीं होता सिर्फ पहस्टमी दिया होता और पूर्वी और खस और कुछ और तो आप यहां पर पहस्टमी पर भी कर सकते थे पहस्ट hundred क्या ग़़ा है महारा आएए क्वस्टक पढ़ते हैं अगरा ही एप महाराश्टी महाश्टी महासा सुआ है option newly up कि नेक्स्ट वोचन पश्मी हिंदी ब्रजभासा राजस्तानी खड़ीबोली गास किसा ब्रजभासाइघ्र सब्सक्राइट और अंदी अर्द्माःकदी की और B, option माग दी अब ब्रंस जो है, ये हमारे बिहारी से है, तो बच्चा क्या, सौर सही नी, option इसलिए हमारे option क्यों हो जाएगा, सौर सही हो जाएगा, तो कौन सा सही रहेगा, option A, ठीक है, आंसर इसका ये सही है, करते हैं हम अपना question ये बाला भी, क्या कराएगे question, कोवाणी गडवाली, पहाड़ी, बहासा किस अपवरंस से जन्मी है, यानि किस से इसका जन्म हुआ है, option A का खस, अपवरंस, option B, मागदी अपवरंस, option C, 85 अपवरंस, option D, अर्धमागदी अपवरंस, तो देखी जो, हमारे मागदी अपवरंस है, ये तो बोज़पुरी से है, 85 नही इससे आएगी ब्यारी उससे पूर भी सा जाएगी तो यह हमारे तीनों ही नहीं है B, C, D और बचा किया A तो यह खस अपवरंस जू है इसमें कुमानी गड़वाली निके पहाडी छेतर सी है तो यही हमारा option सही कुन सा होगा A होगा ठीक है? Option A हमारा सही होगा आएए पढ़ते हैं अपने question लैदा पंजाबी महासा किस अपवरंस से जन्मी है? Option A खस अपवरंस, Option B मागदी अपवरंस, Option C पैचासी अपवरंस, Option D अर्द मागदी अपवरंस तो फिर्द खस जू है हमारे पहाड़ी छेतर सा जाती है, मागदी अपर भूछ भी छेतर सा जाती है, तो 85 हमारे इस से आएगी, यह पंजाबी छेतर सा जाएगी, और D अर्द मागदी जू हमारे अपदी छेतर सा, तो खोस्न ना तो option A रहेगा, Option B भी नहीं रहेगा प्रणाइब बहुत पूछे जाते हैं और आगे तक पूछे भी जाएंगे नरंतर पूछे जाते हैं इसलिए अच्छे से इंच को तयार करते हुए चलें और पूछे ही एपने चल दें नेक्डेशं पर क्या है नेक्डेस पमयानी बाज़खाय जो है है किका पकल्स के सब्धेश्तव पूर्भी पूर्वी 5 कर ऊपारे, बमें कोले कि रगा आजम पूर्वी अब्र सॉ अपहना कान दी खरी बमें, आजम परिश्र। क्या मैं निकले के सी भोजपरी ठीक है कि आयरे चलने निकली फिनुन की तरब एक राइया चलने चैन्पयर और चंपारन में ओर्परी हो खड़ी तो चंपारण में भी हमारी कौन सी बोली बोली आती है और भोजपूरी बोली आती है क्योंकि बहुत बदा चेत्र है ठीक है सबसे जाने वाली अगर कोई बोली आए तो वो भोजपूरी है तो फ़ो जाएगा सी आजाएगा आंसर के हुआ सी हुआ आईए देखते हैं अपने नेक्स्ट कोस्टन क्या कह रहा है नेक्स्ट कोस्टन क्या रहा है नेक्स्ट कोस्टन क्या है हमारा बनारस में कौन सी बोली बोली जाती है जो बनारस है हमारी इसमें कौन सी बोली बोली जाती है जो बनारस में कौन सी बोली बोली जाती है बोली बो गोरगपुर में कौनसे बोली बोली जाती है? फोर फोरोटे कर खञान देश्न था जॉनपुर में कौन सी बोली बोली जाती है, जॉनपुर है हमारा इसमें कौन सी बोली बोली जाती है, ऐसे प्रफूज नहों बहां सागे, कितने परकार होते हैं, कोसने देखते हैं, बहाँ सागे, कितने परकार होते हैं आप्सन जी भारते हिंदू जी जी मा फिरतब सिम्सरी के बाहे थे ज्योने पाइन सयोग किया था और हिंदी के लिए कुछ आपþलनगे मिम्र सिम्सरी जी ने जान जात खोएगने हिंदी के लिमton के साथ किаств Sara फड़ते हैं अपने कुसें सितापुर गोंड़ाा बाराइच वे डिल्ली के आसाओ सदिक बोली है हमारी यह और यह दिल्ली के असपास अधिक बोली आती है और सी मेवारी बोली हमारे राइस्थान और उसके असपास के इलाके जायपूर और हमारे भी मैथली हमारे किस से है भोजपुरी से निकली हुई है तो यह भी और option A अब्दी बचा किया option A अब्दी तो अब्दी देखिए लहवाद में भी बोली आती है आप कंफ्यूज ना हूँ और सीतापुर गोंडा भहराच में भी अब्दी ही बोली जाती है तो option A हो जाए तो हमारा answer क्या आया निकलके अब्दी आया समय या question को पढ़ाते समय तो अगले से हम उस चीज़ का दिहान रखेंगे और आपसे अन्रोध है कि मेरी वीडियो को आप दोड़ाए नहीं इसके लिए बहुत सब्सक्राइब भारत में कितनी लिपियां है कोशन क्या है भारत में कितनी लिपी है या लिपियां है option A ग्यारा option B 12 option C 22 option D 24 तो देखिए हमारी जो भारत में लिपी है कितनी है 22 लिपी है कोशन हो गया C और समयदान हमारी भासा भी है कितनी है 22 भासा है और जब 22 भासा है तो 22 लिपी भी होंगी है ना आप ऐसे गैस कर सकते है देखिए कोशन क्या कह रहा है बिहारी बंगाली उडियो और असमया जू है वासा किस अप भरंस से जन्मी है ठीक है ओप्सन ने का मागदी अप प्रण्स ओप्सन सी 85 अप्सन डी महराश्टी अप्रण्स से तो मरा टी भासा का जन्म हुआ 85 से हमारे लहँदा पंजाबी आ गई सो अप्सन से हमारे राजस्थानी में बालबी यह आ अर्स होगा ठीक है एक्जामरों में इसी तरह से कोशन आते हैं और रिपीट कास्ट होता रहता है और कुछ मैंने कुछ उन्ही इन युक रखे हैं कुछ है रिपीट कास्ट जो है बासा किस अप्वरंस से जनमी है ठीके ? option a का माघदी अप्वरंस, option b 16-ी अप्वरंस, option c 85 अप्वरंस, option d महराश्टी अप्वरंस, नहीं से तो महरा टीवासा का जनम हुआ 85 पंजाबी आ गई, सौर सनी से हमारे राजिस्थानी में वाड़ी यह आ गई तो बच्चा क्या हमारा option ए मागदी अब्रंस तो बिहारी बंगला ओडिया और असमिया का किसे जनम हुआ यह हुआ मागदी अब्रंस जो हमारी बिहारी भासा से रेलिटिब है तो हमारा answer क्या होगा ए होगा ठीक है एक्जाम्रों में इसी तरह से question आते हैं और repeat cast होता रहता है और कुछ मैंने unique question भी रखें कुछ repeat card question भी है आने वाले जो हमेशा आते रहें आपके लिए video भहत ही useful होगी आपके लिए करते हैं अपना question क्या कहा रहा है हिंदी किस के काल में नई चाल में ढ़ली यह किस के काल में पंक्ती के लिए कहा गया था option भारते हिंदु जी, option B बोपाल चंदर जी, option C राम चंदर सुकली जी, option D प्रताप नारान मिस्टर जी तो देखिए नई चाल में ढ़ली आपने महासा और साहित की महासा जो आज कल जो हमारें बोली जा रही अगर उस वहासा का प्रियोकरा गया है तो यह भारते हिंदु जी के कहा गया था कि नई चाल में ढ़ली हैं कि हिंदी जो है हमारी नई चाल में ढबली है तो हमारा option क्या होगा ए हो जाएगा और कोशन के अंसर के हो जाएगा ए हो जाएगा ठीके भाड़ते इंदू जी के समय ताल में भड़ते हैं अपना कोशन चंदायन या लोर कहा जिस कृष्थी का नाम है इसका समय काल क्या है जो सरपा जी की है अब दीवासाम सबसे पहले लिखी गई थी इसका क्या समय क्याल है आप बताईए इसके लिए गैस करिए उप्षन ए का 1270 उप्षन बी 1370 उप्षन ची 1371 और उप्षन डी 1570 इसबी तो देखी चंदायन या लोर का की जो कृती है दमुला दावजी की अबदी में लिखी हुई तो इसका समय सिमा है 1370 इसबी ठीक है तो हमारा उप्षन क्यों हो जाएगा बी हो जाएगा तो आंसर क्या हुआ बी हुआ क्या हुआ आंसर बी हुआ ठीक है आंसर क्या है बी है पढ़ते हैं अपना कोश्चन क्या कह रहा है अबदी की पहली रचना कौनसी जो अबदी भासा है, इसकी पहली रचना कौनसी है? Option A, चंदायन या लोर काहा, या पद्नावबत, या रामचरित मानस, या D, सूर सागर, तो दीके सूर सागर तो ये बिर्जवासा में लिखे गए, तो रामचरित मानस ये अबदी भी लिखा गया, पद्नावबत भी अबदी में ही लिखी गई है, पर ये पूछ रहे हैं पहली रचना, तो आप अप सोचें ये भी अबदी, ये भी अबदी, तो इसमें पूछ रहे हैं पहली रचना कौनसी है, तो ऑप्सन A आएगा हमारा, चंदायन या लोर काहा, टीके? ये अबदी की पहली रचना है, अबदी भाँ सागी, देखते अपना क्योचन क्या कह रहा है, पढ़ते हैं इसके लिए, भारत की राश्ट्री लिपी कौनसी है, आपसन A नागरी लिपी, आपसन B देवनागरी लिपी, आपसन C ब्रामी लिपी, option D, ख्रोष्टी लिपी, देखिए, सारी लिपिया जो है, हमारे भारत की ही है, पर जिसे राश्टी लिपी गई है, वो कौन सी लिपी, ये पूछा जा रहा है, आपको निफीज ना हो बिल्कुल भी, तो option हमारे इसमें कौन से रहेगा, बी रहेगा, इसी के लिए हमारी देखिए, जो लिपी है हमारी option B, लिसी को राश्टी लिपी कहा गया है, भारत की, ठीके, इसका अंसर क्या हुआ, बी हुआ, एक्ष्ट कोस्टन हमारे का है, आदोनिक बहासा पे ज्यान के जनक कौन है, ज इसके कौन से जनक है, महासा बिग्यान जो जनक है, इसके है, option A है, तो फार्दी नांद दा सस्यूर, ठीके, आंसर हमारा A है, नेक्स कोस्टन क्या है हमारा, पढ़ते हैं इसके लिए, राजिस्थान में कौन सी बोली बोली आती, जो राजिस्थान है हमारा, इसमें कौन सी बोली बोली जाती है, Option A पसमी Option B सौरच आनी, और Option C माग गही, Option C sorry D, Matthew तो देखिए राह सतार में हमारे बोली जाती है सौरच आनी, यानि कि सौरच आनी अपरणस से जो सारी बोलीयें निकली है, वो सब स्वार सेनी से ही निकली तो राइस स्थान में कौन सी बोली बोली जाती है स्वार सेनी सीतापूर गोंडा वाराइच में कौन सी बोली बोली जाती है option A, option B, option B, option C में बाड़ी, option D, खड़ी कौन सी बोली बोली जाती है सीतापूर गोंडा वाराइच में तो इसमे हमारी बोली आती है अब दिल्ली तो option वार क्या होगा? A होगा, answer क्या हुआ? A होगा Next question क्या है? देखतें इसके लिए फढ़तें से मेरट वा दिल्ली के आज पास कौन सी बोली बोली आती है मैं मेरट को या में अधिक जाते हैं। आए पढ़ते हैं अपने नेक्सिट पोवेशन क्या कह रहा है, मीरभाई के पद कौन सी भासा में हैं, जो मीरभाई जी हैं, हमारी थी, यह कौन से भासा में उन्हों अपने पद गाय थे, मेरो तो, गिर, घुपाल, दूसरों ना, कोई इस तरह से जो नों अपने पद गाय थ करते हैं तो आपके साथ अब the I'm the last question clip को सबाद करते हैं अगर आपके लिए मेरा वाखयान अच्छा लगता है मेरी Video अच्छी क्लास्स आच्छी लगती है तो मेरे चलर को सब्सक्राइब करें मेरि वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर कहीं कोई कमी रहे जाती है उच्चारां के समय या लिखने के समय या कोई मिस्प्रेंट हो जाता है या कहीं और कोई कमी है तो उसके लिए आप प्लीज मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर करके जरूर बताएं तो मैं आगे से उन कम्यों पर विसेश ध्यान धन्यवाद